अब देखते हैं Jatamansi. जटामांसी जो होती है इसका बोटेनिकल नेम होता है नोर्डो स्टेक्स स्टेकस जटामांसी, वेलेरियंसी फैमिली होती है। इसके इसके अगर पर्याय देखते हैं तो शुलोमशा, नलदा, तपस्विनी, भूत जटा और जटामांसी है। क्षेत्रीय नाम देखते हैं जटामांसी है। इंडियन स्पाइक नार्ड जो है इसका इंग्लिश नेम होता है। स्वरूप देखते हैं इसका सरल होता है, सरल बहुवृक्षायु शुभ होता है। इसका एक कांड जो होते हैं लगभग आधा से एक फीट ऊंचा होता है। मूल या पत्र छः से आठ इंच लंबे होते हैं। इसके पुष्प जो होते हैं गुलाबी होते हैं और नीले फूल के गुच्छों में लगते हैं। फल जो होते हैं छोटे होते हैं, मूल काष्ठीय सूत्र गुच्छों से आसन्न होती है। रस पंचक देखते हैं। इसका रस तिक्त कषाय मधुर है, वीर्य शीत है, विपाक कटु है। इसका जो गुण है वो है लघु होती है और स्निग्ध होती है और ये जो प्रभाव दर्शाती है भूतग्नि या फिर मानसिक दोषों पर, मानस जो दोष हैं उन पे प्रभाव दर्शाती है, उनको कम करने वाली होती है। कर्म और आमयिक प्रयोग देखते हैं, ये त्रिदोष नाशक होती है। इसका प्रलेप दाह प्रशमन करता है, वर्ण्य होता है और वेदना स्थापन करती है। मानस दोष जैसे कि अपस्मार है, उन्माद है, मूर्छा है, इनमें इसका प्रयोग किया जाता है। शिरशूल में जटामांसी प्रसिद्ध औषध मानी जाती है और अनिद्रा में भी इसका अच्छा योग है, अच्छा प्रयोग माना जाता है। संज्ञा स्थापन यानी कि मूर्छा न आने देना, मेध्य, बल्य और आक्षेप का शमन करने वाली होती है। रक्त बाराधिक्य में यह उत्तम औषधि मानी जाती है। नेक्स्ट देखते हैं। हम्म इसके सेवन से बाल काले और लंबे होते हैं। इसके काढ़े को रोजाना पीने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। मस्तिष्क और नाड़ी के रोगों के लिए रामबाण औषधि होती है, लेकिन प्रभावी ढंग से तथा धीमे धीमे होती है, लेकिन प्रभावी ढंग से कार्य करती है। पागलपन, हिस्टीरिया, नाड़ी का धीमी गति से चलना, यादाश्त कम होना, इन सारे रोगों में ये अचूक दवा है, यानी कि रामबाण दवाई मानी जाती है। ये त्रिदोष का शांत करने वाली, सन्निपातज के लक्षण खत्म करने वाली, त्वचा रोग सोरासिस में भी इसका लेप मतलब लाभ पहुंचाता है। विशिष्ट योग है मानसिक रक्षोघ्न घृत और सर्वौषधि स्नान। प्रयोज्यांग इसकी मूल मात्रा है इसकी दो से चार ग्राम। अगर संगठन देखते हैं तो जटा मानसिक और जटा मांसो नामक दो कार्यकारी तत्व इसमें पाए जाते हैं।